Hello friends, welcome to share market with Vini. Friends, Sagar cements की तरफ से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट्स आउट हो चुका है। चलिए हम लोग रिजल्ट्स को एनालिसिस करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि स्टेटमेंट है स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड का क्वार्टर और ईयर एंडेड का स्टेटमेंट निकल के आया है। तो हम लोग इसके दोनों को जो है सो कवर करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे नंबर जो है सो लैक्स में दी गई है। फर्स्ट जो है सो स्टैंड अलोन है, हम लोग यहाँ पे करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। देख सकते हैं 486 करोड़ का इनकम हुआ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 335 करोड़ का इनकम हुआ था और मार्च 21 क्वार्टर में 420 करोड़ के अराउंड इनकम निकल के आई थी। इस बार की जो इनकम है क्वार्टर ओवर क्वार्टर और ईयर ओवर ईयर दोनों में जंप देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट्स यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट है 16 करोड़ के अराउंड प्रॉफिट हुआ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 13 करोड़ के अराउंड प्रॉफिट हुआ था और मार्च 21 क्वार्टर में 48 करोड़ के अराउंड प्रॉफिट हुआ था। इस बार प्रॉफिट जो है बहुत ज़्यादा डाउन हुआ है क्वार्टर ओवर क्वार्टर और ईयर ओवर ईयर में दोनों, सॉरी फ्रेंड्स, ईयर ओवर ईयर में प्रॉफिट्स में बहुत ज़्यादा डाउन गई है, क्योंकि कंपनी का जो है एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ था, 452 करोड़ का एक्सपेंसेस हुआ था। तो प्रॉफिट्स में बहुत बुरी तरह से गिरावट आई है ईयर ओवर ईयर में, लेकिन क्वार्टर ओवर क्वार्टर में थोड़ा सा तेज़ी हुआ है प्रॉफिट्स में। और अगर हम ईपीएस की बात करें तो कंपनी की जो ईपीएस है देख सकते हैं 1.39 रुपीज़ का ईपीएस है प्रीवियस क्वार्टर से थोड़ा सा तेज़ी हुआ माइनर सा, लेकिन प्रीवियस ईयर से बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। अगर हम यहाँ पे जो है स्टैंडअलोन में बहुत ही वीक रिजल्ट निकल के आई है। अब कंसोलिडेटेड की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं 505 करोड़ का इनकम है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में अगर देखें 335 करोड़ का इनकम था और मार्च 21 क्वार्टर में 419 करोड़ का इनकम था। तो इस बार जो इनकम है क्वार्टर ओवर क्वार्टर में एक तेज़ी देखने को मिला है, लेकिन ईयर ओवर ईयर में भी देख सकते हैं तेज़ी देखने को मिल रहा है। अब हम लोग कंपनी का प्रॉफिट्स की ओर बढ़े तो कंपनी के जो प्रॉफिट्स है इस बार जो है सो देख सकते हैं लॉसेस हुआ है 19 करोड़ के अराउंड, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 9 करोड़ के अराउंड जो है सो प्रॉफिट हुआ था और मार्च 21 क्वार्टर में 48 करोड़ के अराउंड जो है सो प्रॉफिट हुआ था। इस बार की जो है सो कंपनी को बहुत ज़्यादा लॉसेस हुआ है क्वार्टर ओवर क्वार्टर और ईयर ओवर ईयर दोनों में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है। फ्रेंड्स, कंसोलिडेटेड में जो है सो रिजल्ट्स जो है सो बहुत ही वीक देखने को मिला, लेकिन स्टैंड अलोन में थोड़ा सा एवरेज है, बट कंसोलिडेटेड में वीक रिजल्ट निकल के आई है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, कंपनी जो है सो बहुत ही वीक है। और कंपनी जो है सो हम लोग यहाँ पे वीडियो को यहीं पर यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सेगमेंट की बात करें जो कि सीमेंट और पावर इन दोनों से कंपनी अपना रेवेन्यू जनरेट करती है, जो कि लैक्स में नंबर्स है। यहाँ पे आप लोग नंबर डेटा को देख सकते हैं फ्रेंड्स। अब हम लोग वीडियो वहीं पर एंड करते हैं और अगर कोई डाउट हो स्टॉ-, स्टॉक्स के बारे में तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, और फाइनेंशियल रिजल्ट्स का भी कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.